क्रिकेट की इंसाइट खबरों के लिए सब्सक्राइब करें फ्लेम मीडिया और इसके बाद बैल आइकन को प्रेस करें ताकि सबसे पहले आपको मिलें क्रिकेट की एक्स्क्लोसिव खबरें टीम इंडिया को एडिलेट में भले ही जीत मिली लेकिन पर्थ में मिली करारी हार ने कई सवाल खड़े कर दिये हैं टीम इंडिया में एक नहीं कई खामियादी की और इसलिए अब मेलबन में होने वाले तीसरे टेस्ट मैच में टीम में बहुत बड़े बदलाव नज़र आएंगे या कहें कि पूरी टीम ही बदली बदली नज़र आएगी और इसका साब साब इशारा कप्तान विराट कोली ने दे दिया तो आप भी तीसरे टेस्ट मैच की टीम पर अपनी राय कमेंट करके जरूर दें मेलबन में सबसे पहले ओपनींग जोड़ी पर ही हतोड़ा चलेगा उमीथी के पृतिर शौ फिट हो जाएंगे लेकिन अब वो पूरी तरह टेस्ट सीरी से बाहर हो गये है लिहाजा मैंक अगरवाल को भारत से बुलाए गया है और मेलबन में मैंक अगरवाल का टेस्ट डेबी होना तह है मैंक अगरवाल टीम में पहले ओपनर होंगे जबकि केल राहूल पूरी तरह से बाहर हो जाएंगे दूसरे ओपनर मुरली विजई ने भी बेहद खराब खेल दिखाया है टीम में रहने लैक तो उन्होंने भी काम नहीं की है लिहाजा एक बड़ा चांस ये बनता दिख रहा है कि रोहित शर्मा फाइनली टेस्ट मैचों में ओपनिंग करते दिखाई दें जी हाँ जैसे धोनी ने वन्डे मैचों में रोहित से ओपनिंग कराई थी वैसे ही विराट कोली टेस्ट मैचों में रोहित शर्मा से ओपनिंग करा सकते हैं जो हिट मैन के फैंस के लिए बड़ी खुश कबरी होगी और मैंक और रोहित की फ्रेश जोडी मेलबन में नजर आएगी तीसरे नमर पर चेते शर्पुजारा, चौते नमर पर विराट कोली और पांचवे नमर पर अजिंक रहाडे इनका खेलना फिलाल पक्का है, यहां कोई बदलावना फिलाल होगा ना आगे होने जा रहा है अब बात करते हैं छटे नमर की, तो यहां पर हार्दिक पांडिया की बड़ी एंट्री होने जा रही है पांडिया पूरी तरह फिट होकर आस्टेलिया पहुँच चुके हैं और उन्हें छटे नमर पर खिलाए जागा इतना ताय हो चुका है जबकि हनुमा विहारी को बाहर बैटना होगा हनुमा विहारी भी बले बाजी में कोई खास कमाल नहीं दिखा पाए और पांडिया के आने से बले बाजी के साथ साथ गैन बाजी में भी घहराई आएगी साथमे नमर पर रिशप पंथ ही खेलने आएंगे रिशाप पन्त के खराब खेल के बाद भी पार्थी पटेल को फिलहाल मौका मिलने की उमीद नहीं की बराबर है अब बात करते हैं आठवे नमबर की जहांपर रविंद्र जड़ेजा की एंट्री होगी जड़ेजा की तीम में वापसी हुई है जबकि रवी चंदर नश्विन फिट होने के बाद भी बाहर ही रहेंगे जड़ेजा अपनी फिरकी से कंगारू गैंद बाजों को नचाने का भी माददा रखते हैं इस बार टीम इंडिया की बैटिंग 8 फे नंबर तक होगी और इसके बाद तीन तेज गैंद बाज कहलेंगे जिसमें महमद शमी, इशान शर्मा, जस्प्रीत बुम्रा को ही फिर से मौका मिलेगा यानि इस तरह मेलबर में पूरी टीम बदली बदली नज़र आगी और आपका इस टीम पर क्या कहना है आप भी कमेंट करके अपनी राइज जरूर दें फ्लेइम मीडिया रिपोर्ट